Hello friends, I am your study mate Sarika Ramola और आज हम करने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है chandrayaan 3। हम इसको पूरा डिटेल से पढ़ेंगे क्योंकि हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है। देखिए, कंपटीशन से जुड़े हैं तो बहुत सारे एग्जाम बच्चे, हर कोई बच्चा ऐसा नहीं कि कोई एक पर्टिकुलर एग्जाम देता है, हर एग्जाम देते हैं कंपटीशन से जुड़े हुए, तो इसीलिए किसी भी एग्जाम में कहीं से भी पूछा जा सकता है। तो इसके लिए हमें ये पता होना चाहिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ें कि आखिर ये मिशन कहाँ गया है, क्यों गया है, क्या क्या इसके एम, उद्देश्य, ऑब्जेक्ट क्या है, वो सब हम लोग देखेंगे, ठीक है। और फिर कल इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हम करेंगे कि आप लोगों ने कितना रिकॉल किया और कितने अच्छे से आप इसको समझे हैं, ठीक है। तो चलिए, भारत की एक और उपलब्धि chandrayaan 3 जो मिशन है इसको हम देख लेते हैं। सबसे पहले आपको देखना है कि जो ये लॉन्च किया गया इसकी दिनांक क्या है, ठीक है। तो 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया और समय दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट पे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। रॉकेट का नाम L V M third M four है, ठीक है, इसे याद रखेंगे, कई बार पूछा जाता है ऐसी चीजें, ठीक है। लॉन्च डेट 14 जुलाई 2023 और रॉकेट एल एम एल वी एम, ठीक है, यानी पूरा नाम क्या हो जाएगा, लॉन्च व्हीकल मार्क हो जाएगा इसका, ठीक है। चलिए, कहाँ से लॉन्च किया गया? श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से, ठीक है। अ, सतीश धवन स्पेस सेंटर जो है यहाँ से इसने उड़ान भरी है और श्रीहरिकोटा कहाँ है? आंध्र प्रदेश में, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे। एजेंसी किसके द्वारा? इसरो, ISRO के द्वारा, जो अपने देश की जो, अ, स्पेस एजेंसी है उसके द्वारा। और इसका पूरा नाम भी याद रखिएगा, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन या इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसे कहते हैं, ठीक है। चलिए, जो मिशन 3 है इसका जो टोटल वेट है वो कितना है? 3900 किलोग्राम है, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे, टोटल की बात हो रही है ये। अगर इसके कुल लागत की बात आ जाती है तो 615 करोड़ रुपए इस पे टोटल लगे हैं, यानी ये चंद्रयान 2 से भी सस्ता इसका, अ, कॉस्ट पड़ी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, जब भी अगर आप क्वेश्चन देखेंगे तो जो कथन कारण ऐसे क्वेश्चन आते हैं या कौन से सुमेलित है नहीं है, कौन सा गलत है, तो उसमें ये चीजें पूछी जाती हैं कि इस पे कितनी लागत आई, इसकी लॉन्चिंग डेट क्या होगी, किसके द्वारा, कौन सा रॉकेट के द्वारा इसको लॉन्च किया गया, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इतना क्लियर हो गया। चलिए अब हम बात करते हैं उद्देश्य की कि जो ये chandrayaan 3 भेजा गया इसका उद्देश्य क्या है। वैसे तो अगर आप देखेंगे 3 हम कह रहे हैं, यानी चंद्रयान फर्स्ट भी चला गया, सेकंड भी, तो इसके बारे में हम बाद में देखेंगे। तो ये गया है chandrayaan 3, ठीक है। तो इसका जो मेन मकसद क्या है, जो चंद्रमा है इसकी सतह पर सुरक्षित और सुगम लैंडिंग कराना है, सॉफ्ट लैंडिंग कराना है, ठीक है। ये एक बहुत बड़ा, अ, उद्देश्य होता है किसी भी जगह पे सॉफ्ट लैंडिंग करवाना।
इसके बाद अगर आप देखेंगे तो जो मेन होगा वो रोवर होगा, आगे हम देखेंगे रोवर होगा वो चंद्रमा पर घूमते हुए प्रदर्शित प्रदर्शन करेगा और उसके बाद सारी फोटोज और वहां की चीजों के बारे में रोवर यहाँ भेजेगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा चंद्रमा पर जो पत्थर होंगे, मिट्टी, खनिजों का अध्ययन किसके द्वारा किया जाएगा, रोवर के द्वारा किया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो चंद्रमा पर आने वाले भूकंप का, भूकंप जो अर्थक्वेक आते हैं उनका भी अध्ययन किया जाएगा। सतह के जो तापीय गुण हैं पृथ्वी और चंद्रमा, ठीक है, अभी तो अनुमानित दूरी है हमारे पास कि इतने से इतनी दूरी है पृथ्वी और चंद्रमा के बीच में, लेकिन सटीक जानकारी पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी का पता भी कौन लगाएगा, chandrayaan 3 लगाएगा। तो ये सारे उद्देश्य क्या हैं chandrayaan 3 के, ठीक है, बात समझ में आई। चलिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं जहां से क्वेश्चन पुटअप हो सकता है। अभी तक देखिए आप चंद्रमा की सतह पर जो सॉफ्ट लैंडिंग की है वो अमेरिका, यूएसए ने, रूस ने और चीन ने की थी, और भारत अब क्या बन जाएगा, चौथा देश बन जाएगा इस मामले में, ठीक है। चंद्रमा की सतह पर सफल लैंडिंग करने वाला चौथा देश भारत, तो इस चीज को ध्यान रखेंगे, अमेरिका, रूस और चीन इससे पहले, ठीक है। चलिए अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए आप, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट अभी तक मैंने आपको कहा कि अमेरिका, रूस और चीन ने सफल लैंडिंग करी और भारत चौथे नंबर पे, लेकिन चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग करने वाला भारत विश्व का पहला देश बनेगा, इसे ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। दक्षिणी ध्रुव पर चांद के पहली बार कौन लैंडिंग कराएगा, भारत कराएगा। अभी तक कोई भी देश ऐसा नहीं कर पाया है, ठीक है। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, दक्षिणी ध्रुव पे पहली बार भारत करेगा, ठीक है। और चंद्रमा की सतह की नॉर्मल बात होगी तो भारत चौथे नंबर पे। चलिए इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो chandrayaan 3 भारत का तीसरा चंद्र मिशन है, क्योंकि इससे पहले चंद्रयान फर्स्ट और सेकंड भी जा चुका है, ठीक है। और चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग का ये दूसरा प्रयास है। चलिए अब chandrayaan 3 के जो मॉड्यूल हैं इनकी बात कर लेते हैं। इनको तीन भागों में बांटा गया है। चंद्रयान 2 में भी तीन भाग थे लेकिन वो अलग थे, ठीक है। देखिए मॉड्यूल के जो तीन भाग हैं वो पहला है प्रोपल्सन, इसको ध्यान रखिएगा। जो प्रोपल्सन होता है इसका मेन काम क्या होता है, इसकी मदद से जो स्पेसशिप होता है वो चांद के ऑर्बिट में जाएगा, यानी जो अंतरिक्ष मिशन होते हैं उस पर जाने वाले जो यान होते हैं उनका पहला हिस्सा प्रोपल्सन ही होता है, ठीक है, सब में। तो इसका भी पहला हिस्सा यही है। दूसरा आ जाता है लैंडर, और ये चांद तक रोवर को ले जाएगा, ठीक है। और तीसरा है रोवर, जो मेन टारगेट यही है, और छह छह पहियों वाला रोबोट है ये कुल मिला के रोवर, ठीक है। तो प्रोपल्सन जो पूरे स्पेसशिप को ऊपर ले जाएगा चांद के ऑर्बिट तक, लैंडर का जो काम होगा वो रोवर को प्रोटेक्शन के साथ वहां पहुंचाएगा, ठीक है। और जो रोवर होगा ये पूरी जानकारी घूम घूम कर जो रोबोट करता है, छह पहियों वाला है, ये यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन देगा। तो तीन पार्ट आपको याद रखने हैं, प्रोपल्सन, लैंडर और रोवर, ठीक है। चलिए।
अब आप देखिए इसमें जो लैंडर है इसका, इसको नाम दिया गया है विक्रम और इसमें जो रोवर है इसको नाम दिया गया है प्रज्ञान। तो यहाँ से क्वेश्चन पुट अप हो सकते हैं, लैंडर को क्या नाम दिया गया है विक्रम और रोवर को प्रज्ञान नाम दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो Chandrayaan 3 जो है इसमें एक नया मॉड्यूल यानी एक नया प्रयोग किया गया है और वो कौन सा प्रयोग किया गया है जिसको शेप कहते हैं, लेकिन आप इसको S H A P E पढ़िएगा, ठीक है। और इसकी फुल फॉर्म याद कर लेंगे, spectro polarimetry of habit habitable planet earth इसका फुल फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। अब इसका काम क्या होगा, जो ये नया प्रयोग किया गया है इसका काम क्या है कि जो परावर्तित प्रकाश होगा उसका विश्लेषण कर कर जो संभावित छोटे प्लेनेट होते हैं, ग्रह होते हैं, उन पर खोज करना है कि क्या वहां पर जीवन है या नहीं है, ठीक है। कुल मिलाकर देखेंगे जो छोटे प्लेनेट होंगे उनकी खोज करना है इसका, ठीक है, काम मेन। तो आप ये देखेंगे ये इसका क्या है, एक नया प्रयोग किया गया है इस बार। एक और चीज याद रखिएगा, अगर इन केस रोवर में कोई प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे चंद्रयान 2 में हुई थी, तो इस बार रोवर में इतनी ज्यादा इन्होंने टेक्नोलॉजी दी है कि वो वहां पे खुद को रिपेयर भी कर सकता है, ठीक है। तो एक नई चीज है ये कि कोई भी खराबी रोवर में अगर आती है तो रोवर उसको खुद ही ठीक करे। चलिए, इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो Chandrayaan 3 की जो यात्रा में लगभग टाइम लगेगा वो 42 से 45 दिन लगने का अनुमान है। और इसके बाद अगर आप देखेंगे तो आपके पास जो रियलिटी है चंद्रमा की, भारत ने जो प्रयास किया है तो वो पिक्चर हमें इतने दिन के बाद मिलने लग जाएंगे, ठीक है। चलिए अब आप देखिए भारत ने क्या किया। मैंने आपको बताया कि भारत जो चंद्रमा है उसके दक्षिणी ध्रुव पर पहली बार भारत ऐसा देश बना है जो लैंडिंग कराएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे जो भूमध्य रेखीय क्षेत्र होता है इसकी तुलना में जो दक्षिणी ध्रुव होता है ये बहुत चैलेंजिंग होता है, चुनौतीपूर्ण भूभाग होता है। कारण क्या होता है कि यहाँ पर सूर्य के प्रकाश की कमी के कारण अत्यधिक ठंड होती है उस वाले पार्ट में, तो वहां पर जाना एक विपरीत परिस्थितियों में वहां पे रिसर्च करना एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो ये काम करने जा रहा है भारत। चलिए, तो ये हो गया है Chandrayaan 3, इसके मॉड्यूल आपने याद रखने, इसके उद्देश्य और जो स्टार्टिंग में इसकी लॉन्चिंग डेट बताई मैंने, यान कौन सा था, किस एजेंसी द्वारा कहाँ से लॉन्च किया गया, ये इसमें याद रखना है आपको, ठीक है। बाकी किस ध्रुव में जाएगा, किस पोल में जाएगा, वो याद रखना है। चलिए अब हम देख लेते हैं भारत के अन्य जो चंद्रयान मिशन रहे वो कौन कौन से थे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे चंद्रयान फर्स्ट की। तो भारत ने सबसे पहले जो चंद्रयान फर्स्ट मिशन भेजा था वो 2008 में भेजा था। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। इसका जो प्रक्षेपण यान यानी जिसे रॉकेट कहते हैं वो कौन सा था, P S L V C eleven इसका रॉकेट था, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। मैच करने के लिए आ सकता है कि चंद्रयान फर्स्ट का कौन सा रॉकेट था, चंद्रयान सेकंड, चंद्रयान थर्ड, याद रखिएगा। डेट याद रखिएगा 2008 में। इसकी उपलब्धि क्या थी चंद्रयान फर्स्ट की? इसने चंद्रमा की सतह पर पानी और हाइड्रोक्सिल का पता लगाया था। ये इंडिया के लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी कि चंद्रमा की सतह पर पानी है, ये पता भारत के चंद्रयान फर्स्ट ने लगाया था। ठीक है, तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी, इसे ध्यान रखेंगे, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। अब हम बात कर लेते हैं चंद्रयान 2 की। इसमें बहुत ज़्यादा खर्चा आया था और 2019 में लॉन्च किया गया था चंद्रयान 2। ठीक है, पूरी प्रिपरेशन बिल्कुल वैसे ही थी जैसे chandrayaan 3 की, लेकिन इसमें कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। इसका जो प्रक्षेपण यान था वो था G S L V M K third M one था। ठीक है, इसका लक्ष्य क्या रखा गया था? इसका लक्ष्य भी था कि चंद्रमा का जो दक्षिणी ध्रुव है इसकी खोज करना है कि आखिर जो दक्षिणी ध्रुव है यहाँ पर क्या है चंद्रमा पे। लेकिन ये दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, जो कि लैंडर और रोवर थे जब, तो चंद्रमा की सतह पर जाते ही क्या हो गए थे, ये दुर्घटनाग्रस्त हो गए। ध्यान रखिएगा, यहाँ भी लैंडर और रोवर हैं, वहां भी वही थे, लेकिन एक चेंज है कि यहाँ पर ऑर्बिटर भी था तीसरा। ठीक है, लैंडर और रोवर तीन चीज शामिल थे इसमें, तो ये आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है कि उसमें कौन-कौन से पार्ट थे, तो ऑर्बिटर और लैंडर और रोवर थे। ठीक है, चलिए इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो ऑर्बिटर ने सफलतापूर्वक डेटा एकत्रित किया था और सभी अक्षांशों पर ये पता लगा दिया था कि पानी यहाँ पे है, लेकिन इसके बाद जो आगे का प्रोसेस होना था उससे पहले ही ये सफल नहीं हो पाया। तो इसे ध्यान रखें, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि कब ये लॉन्च किया था चंद्रयान 2। तो चंद्रयान फर्स्ट हो गया है 2008, चंद्रयान 2 हो गया है 2019 और chandrayaan 3 2023। ठीक है, चलिए इसके अलावा अगर हम देख लेते हैं कि जो सोवियत संघ रूस यानी सोवियत संघ यूएसएसआर था पहले, विघटन से पहले, तो इसकी एजेंसी और अब वर्तमान में इसका उत्तराधिकारी रूस रहा, तो हम रूस बोलते हैं इसको। इसके द्वारा सबसे पहले 1966 में, 1966 में जो लूना 9 चंद्रमा पर पहली सफल लैंडिंग करने वाला रॉकेट था, यान था। ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो मानव मिशन, इन मिशनों में चंद्रमा की सतह पर अंतरिक्ष यात्रियों की लैंडिंग करवाई जाती है, जिसमें इंसान भी साथ में जाते हैं। ठीक है, इसमें जो सबसे बड़ी उपलब्धि हासिल की है वो 1969 से 1972 के बीच में नासा ने की है और इन सालों में, ठीक है, इन तीन सालों में नासा ने 6 सफल लैंडिंग करवाई मानव मिशन की। तो ये जो रिकॉर्ड है ये किसके नाम है? नासा के नाम। ठीक है, चलिए 2025 में नासा का मिशन है कि जो नासा का आर्टेमिस थर्ड है वो चंद्रमा के मानव की वाप-, वापसी करेगा चंद्रमा पे। ठीक है, जो ये मिशन है नासा का, इसे ध्यान रखिएगा, 2025 के लिए तैयारी चल रही है।
तो ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसके अलावा अगर हम देखेंगे ISRO के बारे में, है तो बहुत बड़ा टॉपिक ISRO अपने आप में, लेकिन एक शॉर्ट नोट्स में हम इसको देख सकते हैं, ठीक है। फुल फॉर्म मैंने आपको बताई, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसका पूरा नाम है। इसकी स्थापना हुई थी 1969 में और इसका मुख्यालय कहाँ है? बेंगलुरु में है, ठीक है। प्रथम अध्यक्ष और जो इसके संस्थापक माने जाते हैं डॉक्टर विक्रम साराभाई को माना जाता है और वर्तमान में ISRO के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? एस सोमनाथ है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, अध्यक्ष पूछे जाएंगे वर्तमान के। इसका जो आदर्श वाक्य है वो क्या है? मानव जाति की सेवा में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, इसका वो है टैगलाइन है, ठीक है। नेक्स्ट है एक इम्पॉर्टेंट, कई बार पूछा भी गया है ये एग्जाम में, ISRO के नाम पर 104 उपग्रह सैटेलाइट भेजने का विश्व रिकॉर्ड है। एक साथ भेजे थे ISRO ने 104 सैटेलाइट, ठीक है। तो भारत देखिएगा आप अपनी टेक्नोलॉजी में क्या करता है, नई नई इनोवेशन करता रहता है और इसी के साथ भारत को बहुत सारे जो रिकॉर्ड हैं भारत ने अपने नाम किए हैं, जबकि हमें इतनी लेट स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी और हमारे पास संसाधनों की कमी थी, उसके बावजूद भी हमने इतनी उपलब्धियां हासिल की हैं। तो चलिए, ये था Chandrayaan 3, आप लोग इसको ध्यान से समझिए और अगर किसी एग्जाम में सपोज that नहीं भी आता है, लेकिन एक कॉम्पिटिटिव स्टूडेंट होने के नाते मैं हमेशा कहती हूँ कि आप लोगों को वो चीज़ें पता होनी चाहिए जो देश दुनिया में घटित होती है, ठीक है। तो चलिए कल हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और ज़्यादा मेरा वो होता है टारगेट कि आप लोगों के हेल्पफुल हो आप लोगों के, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।